हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम उन लोगों के बारे में थोड़ा पढ़ेंगे जिन भारतीयों ने विदेशों में बहुत नाम कमाया है और उच्च पदों को प्राप्त किया है। ठीक है, किसी देश में प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति या किसी वरिष्ठ कंपनी के वो सीईओ स्तर पर पहुँचे हैं। सबसे पहले देख लेते हैं ऋषि सुनक, जिनके सबसे ज़्यादा जो है चर्चा में है और यहाँ से प्रश्न बनने की भी आपकी पूरी पूरी संभावना है। ठीक है, तो ये जो है यूनाइटेड किंगडम यानी ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बन चुके हैं। तो एक अपने आप में एक ये बहुत बड़ा ऐतिहासिक बात है कि जो देश के हम गुलाम रहे और आज एक भारतीय व्यक्ति, भारतीय मूल का व्यक्ति वहाँ का प्रधानमंत्री है। एक तरीके से ब्रिटेन को अब समझो कि एक भारतीय व्यक्ति चलाएगा। ठीक है, तो भारतीय व्यक्ति कितने बड़े बड़े उच्च पदों पर पहुँच रहे हैं, तो उन्हीं का आज हम थोड़ा अध्ययन करेंगे। फिर देख लेते हैं कमला हैरिस, यह है वाइस प्रेसिडेंट यानी उपराष्ट्रपति अमेरिका। ठीक है, फिर आते हैं लियो वरेडकर, ये भी भारतीय मूल के ही हैं और आयरलैंड के प्रधानमंत्री हैं, तो ये भी एक ऊंचे पद पे हैं। फिर आते हैं कमला प्रसाद, तो ये है एक्स प्राइम मिनिस्टर, ठीक है, ट्रिनिडाड एंड टोबैगो, तो पहले प्रधानमंत्री रह चुकी हैं कमला प्रसाद। ठीक है, कई लोग सोचते हैं कि ये कमला प्रसाद जो है पुरुष है, लेकिन महिलाएं आप फोटो में देख सकते हो। एक्स पी एम थाईलैंड, क्या बोलते हैं, ट्रिनिडाड एंड टोबैगो, है ना, जहाँ पे हिंदी भी चलती है। आपने जब हिंदी जहाँ पे इस्तेमाल की जाती है उन देशों के नाम पढ़े होंगे, तो मॉरिशस भी उसमें से एक है, ट्रिनिडाड टोबैगो है, फिजी है, है ना, फिजी में भोजपुरी भी इस्तेमाल होती है। तो ये सब। अगला नाम की बात करते हैं हम Satya Nadella, chairman and CEO हैं माइक्रोसॉफ्ट के। इन्हीं की वजह से देखो आज दुनिया भर में जो है एक तरीके से भारत का जो डंका बज रहा है, क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट पूरी तरीके से सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री को वो करता है, ठीक है, डोमिनेट करता है। फिर आ जाते हैं इंदिरा नूई, यह ex ex chairman and CEO PepsiCo, जो पेप्सिको कंपनी है उसकी एक्स चेयरमैन रह चुकी हैं इंदिरा नूई। ठीक है, तो कोल्ड ड्रिंक्स के ब्रांड्स में एक बड़ा नाम है पेप्सिको का। फिर आ जाते हैं लीना नायर, ठीक है, ये भी ग्लोबल सीईओ हैं चैनल संस्था और जो हिंदू ये यूनिलीवर संस्था है उसके संगठन से भी लीना नायर जुड़ी हुई है। ठीक है, इनका जन्म जो है कोल्हापुर महाराष्ट्र में हुआ था, तो भारतीय मूल की ही है ये। फिर आ जाते हैं सुंदर पिचाई, ये भी बहुत महत्वपूर्ण पद पर बैठे हुए हैं, ये हैं अल्फ़ाबेट और गूगल के सीईओ। ठीक है, तो गूगल को इसी समय ये ऑपरेट कर रहे हैं और गूगल आप जानते हो कि दुनिया का आज सबसे बड़ा सर्च इंजन है गूगल, है ना। तो एक तरीके से मोनोपॉली हो चुकी है गूगल के पास, मतलब आप कोई भी स्मार्टफोन खरीद रहे हो तो उस पर गूगल आपको ऑटोमेटिक उसमें मिलेगा ही। ठीक है, बिना गूगल के क्या है, वो ऐसा है जैसे बिना आत्मा के शरीर है, तो बिना गूगल के मोबाइल की आज स्थिति ये है। फिर आ जाते हैं निक्की हेली, ये साउथ कैरोलिना में एक्स गवर्नर रह चुकी हैं, यानी वहाँ पे एक्स साउथ कैरोलिना जो राज्य है अमेरिका का, वहाँ पे राज्यपाल रह चुकी है निक्की हेली, ठीक है। फिर आ जाते हैं पराग अग्रवाल, बहुत इंपॉर्टेंट पोस्ट पे हैं, ट्विटर के सीईओ हैं इस समय पराग अग्रवाल। इसके बाद है हरजीत साजन, इस समय रक्षा मंत्री हैं कनाडा के हरजीत साजन। तो ये कुछ ऐसे व्यक्ति थे जिनका एग्जाम में भी पूछा जा सकता है, क्योंकि ये विदेशों में उच्च पदों पर बैठे हुए हैं और इसके अलावा भी कई सारे लोग हैं, लेकिन ये कुछ उनमें से महत्वपूर्ण थे, ठीक है। तो अगली जानकारी हम अगले वीडियो में आपको दे देंगे। धन्यवाद।